Hello student, welcome to yet another video lectures of subhash sir classes. जैसा कि स्टूडेंट्स आप जानते हैं कि क्लास 11th physics का फर्स्ट सेक्शन चल रहा है मेरा, जिसमें मैंने डायमेंशनल फॉर्मूलेज के बारे में आपको इंट्रोडक्शन दिया था इससे पिछले वीडियोस में। अगर आपने पिछले वीडियोस को ढंग से देखा नहीं है तो सो प्लीज आप देख लीजिए, क्योंकि जो नए, जो भी नए बच्चे होंगे उनको देखना पड़ेगा first video then second video. Okay, तब हम लोग यूज पढ़ते हैं USE OF DIMENSIONAL FORMULA. तो आपको पता होना चाहिए कि DIMENSIONAL FORMULA अगर आपको पता नहीं है तो आप उसका यूज कैसे करेंगे। सो, आपको यूज जानने के लिए सबसे पहले मेरे फर्स्ट टू वीडियोस आपको बड़े मन से देखने पड़ेंगे, कॉपी बनानी पड़ेगी, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। सो स्टूडेंट शुरू करते हैं USE OF DIMENSIONAL FORMULA. Okay, so student dimensional formula का जो पहला यूज होता है वो किसी भी फॉर्मूला की एक्यूरेसी चेक करने के लिए होता है। मोस्ट एग्जांपल कि अगर कोई फॉर्मूला दिया है, आपको उसके बारे में जानकारी नहीं है, तो आप उसकी एक्यूरेसी कैसे चेक करेंगे? ठीक है, तो उसके यूज DIMENSIONAL FORMULA के यूज से हम उसकी एक्यूरेसी चेक कर सकते हैं कि वेदर इज इट राइट और रॉन्ग, वो फॉर्मूला राइट है कि रॉन्ग है। सो स्टूडेंट मैंने लिख भी दिया है यहाँ पे, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, to check the formula whether it is right और रॉन्ग, कि वो फॉर्मूला गलत है कि सही है। ये गलत और सही को चेक करने के लिए हम लोग डायमेंशनल फॉर्मूले की हेल्प ले सकते हैं। अब कैसे लेंगे मैं इस वीडियो में ही दिखाऊंगा आपको, सो आराम से आप समझते रहिए। पहले ये देख लीजिए कि कौन कौन से यूजेस हैं, ठीक है। अब सेकंड देखिए यूज क्या है इसका। हिंदी मीडियम के छात्रों के लिए भी मैंने लिख दिया है सूत्र की सत्यता की जांच, सूत्र सत्य है कि असत्य है। सेकंड यूज चलिए बताते हैं कि second use of dimensional formula या विमीय सूत्र का द्वितीय प्रयोग क्या है। किसी भी फिजिकल यूनिट को ये दूसरे सिस्टम में चेंज कर सकता है, जैसे एमकेएस सिस्टम को सीजीएस में, सीजीएस सिस्टम को एमकेएस में। तो to change the system we use dimensional formula. यूं कह लीजिए हिंदी मीडियम के छात्र पद्धति बदलने के लिए भी हम लोग डायमेंशनल फॉर्मूला का यूज करते हैं। मैंने यहां लिख दिया student, to change the system of units, यानी कि किसी भी आपके मात्रक की पद्धति बदल सकता है ये। हिंदी मीडियम के छात्रों के लिए भी मैंने लिख दिया है पद्धति परिवर्तन के लिए, कि वह एमकेएस पद्धति से सीजीएस में कैसे जाएगा और सीजीएस पद्धति से एमकेएस पद्धति में जाएगा। आपको पता होगा एमकेएस और सीजीएस क्या चीज होता है, metre kilogram second, centimetre gram and second. तो ये आपको पता होना चाहिए कि एमकेएस से सीजीएस और सीजीएस से एमकेएस कन्वर्ट कर सकता है ये डायमेंशनल फॉर्मूला। थर्ड यूज है establish new formulas on basis of relation. मतलब अगर आपको पता है कि एक Physical Quantity दूसरे Physical Quantity पर डिपेंड करती है, तो उसके बीच का जो फॉर्मूला डेवलप होगा आप वो भी निकाल सकते हैं, यानी कि एक अननोन फॉर्मूला आप निकाल सकते हैं with the use of dimensional formula.
सो स्टूडेंट मैंने लिख भी दिया टू स्टैब्लिश न्यू फॉर्मूला, यानी कि नए फॉर्मूले की आप स्टैब्लिशमेंट कर सकते हैं। हिंदी मीडियम के छात्र नए फार्मूले की स्थापना कर सकते हैं। सो स्टूडेंट मैंने हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए भी लिख दिया है, सूत्र की स्थापना आप कर सकते हैं। तो ये तीन यूज बहुत ही इंपॉर्टेंट है DIMENSIONAL FORMULA यानी विमीय सूत्र के। एक चौथा मैं आपको अपनी तरफ से बताऊंगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत आता है ये फोर्थ नंबर। अब ये क्या है मैं आपको बताता हूं। ये किसी भी अननोन quantity को पता कर सकता है। कोई फॉर्मूला आपको दिया उसमें कोई quantity आपको पता ही नहीं है, तो उसको भी ये फाइंड आउट कर सकता है with the use of dimensional formula. So student मैंने यहाँ लिखा भी है टू नो, नो मीन्स जानते हैं आप, जानना, to know an unknown formula. जो फॉर्मूला हमें अननोन है, हमें पता ही नहीं है उसके बारे में, उसको भी हम मिल निकाल सकते हैं, ऐसा मतलब उसको कैलकुलेशन के माध्यम से निकाल सकते हैं। तो टू नो अननोन फॉर्मूला यानी अज्ञात सूत्र को हम ज्ञात कर सकते हैं। सो स्टूडेंट मैंने लिख भी दिया अज्ञात सूत्र को हम क्या कर सकते हैं, ज्ञात कर सकते हैं। तो स्टूडेंट ओवरऑल हम ये चार यूज पढ़ेंगे वन बाय वन। मैं हर वीडियो में एक ही वीडियो, एक ही मतलब ईच वीडियो में मैं एक आपको अलग मैं इसका यूज पढ़ाऊंगा, ताकि ये वीडियो आप बहुत ही बढ़िया से समझ में आ जाए आपको। हर वीडियोस में एक एक में इसका यूज पढ़ाऊंगा। ओके, तो इस वीडियो में हम लोग सिर्फ बात करेंगे किसकी, to check the formula whether it is right और रॉन्ग, यानी कि सूत्र गलत है कि सही है। तो चलिए देखते हैं, इस वीडियो में सिर्फ हम इसी की बात करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम सेकंड, थर्ड वीडियो में थर्ड एंड फोर्थ वीडियो में फोर्थ की बात करेंगे, ताकि हमें अच्छे से समझ में आ जाए। दोस्तों शुरू करते हैं to check the formula whether it right और रॉन्ग। सो स्टूडेंट पहला यूज मैं लिख चुका हूं, to check the formula whether it is right और रॉन्ग, सूत्र की सत्यता की जांच। तो चलिए एक एग्जाम्पल उठाते हैं आपको सामने कि किस तरह से चेक करेंगे। जैसा कि स्टूडेंट आप एग्जाम्पल फर्स्ट में देख पा रहे हैं, इसमें एक क्वेश्चन मैंने दिया हुआ है कि किस टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे। जैसे check the accuracy of formula, जो फॉर्मूला गिवन ये किया हुआ है इसकी एक्यूरेसी चेक करनी है। हिंदी मीडियम के छात्र भी समझ जा रहे होंगे कि जो ये सूत्र आपको दिया गया है ये वाला, इसकी सत्यता की जांच करनी है। एक्यूरेसी मीन सत्यता। हालांकि इसमें एस, ए और टी का इंट्रोडक्शन मिलेगा आपको, हर क्वेश्चन में आपको इंट्रोडक्शन मिलेगा, क्योंकि आप हवा में तो पता नहीं कर पाओगे ना कौन क्या है। तो आपको एस के बारे में दिया है डिस्टेंस, यानी हिंदी मीडियम के छात्र दूरी, ए एक्सेलरेशन यानी कि त्वरण, टी टाइम यानी कि समय, ये सब दिया रहेगा और आपको ये फॉर्मूला भी दिया रहेगा। तो इसके माध्यम से चेक करना है कि ये फॉर्मूला गलत है कि सही है। तो चलिए चेक करते हैं।
इसके लिए स्टूडेंट्स आप इस फॉर्मूले का लेफ्ट हैंड साइड पहले लिखिएगा। तो एल एच एस यानी कि लेफ्ट हैंड साइड, तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या लिखा है स्टूडेंट्स, एस लिखा है, तो आप इसको एस लिखिए, ठीक है। अब इसमें देखिए कि एस इंट्रोडक्शन में क्या लिखा गया है, डिस्टेंस यानी कि दूरी। तो आपको पता है मेरे पिछले दो वीडियोस में मैंने बताया डिस्टेंस, चाहे लेंथ हो, ब्रेड्थ हो या डेप्थ हो, कुछ भी हो, उसका जो डायमेंशन होता है वो क्या होता है, capital M in bracket, okay. तो एस का डायमेंशन L हो गया। सिमिलरली आप इस राइट हैंड साइड को उठा लीजिए आप। तो जब आप राइट हैंड साइड लिखेंगे तो यहां जो दिख रहा है उसको पूरा लिखिए, one by two A T square. अब इसकी डायमेंशन चेक करते हैं, तो वन बाई टू एक कांस्टेंट है, अचर है, इसका कोई भी डायमेंशन नहीं होगा, तो इसको छोड़ दीजिए आप। ये क्या है, ए, यहां इंट्रोडक्शन में लिखा है त्वरण यानी एक्सेलरेशन। तो स्टूडेंट पिछले दो वीडियोस में मैंने आपसे कहा था शुरू के दस डायमेंशन फॉर्मूले याद कर लीजिए। तो ए का मैंने आपको क्या याद कराया था, अगर याद नहीं है तो पढ़ने का कोई फायदा नहीं है स्टूडेंट। तो ए का एक्सेलरेशन का था L T इनवर्स टू, मुझे याद है, मैं लिख दे रहा हूं। सिमिलरली ये टी फॉर टाइम है, तो टाइम का डायमेंशन क्या था, टी, लेकिन स्क्वायर लगने की वजह से यहां लगा देंगे आप स्क्वायर। दोबारा देख लीजिए एक बार, वन बाई टू कॉन्स्टेंट नहीं लेना है, ए एक्सेलरेशन है, आपको याद होना चाहिए, L T इनवर्स टू, याद नहीं है तो पिछले दो वीडियोस को देखिए, पॉज कीजिए, याद कीजिए। और टी फॉर टाइम टी, लेकिन स्क्वायर लगने की वजह से स्क्वायर। अब आप देख रहे हैं कि टी पर माइनस टू है और टी पर टू है, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो सिर्फ आपके हाथ में क्या बचेगा, L बचेगा, तो यानी कि L। ओके, अब आप देख पा रहे हैं कि लेफ्ट हैंड लिमिट का जो डायमेंशन है वो भी L है, राइट हैंड लिमिट का जो डायमेंशन है वो भी L है, यानी कंपैरिजन करने पर दोनों चीजें बराबर हैं। दैट मीन्स ये फॉर्मूला करेक्ट है, राइट है। सो आप देख रहे हैं कि left hand limit, sorry left hand side लिखिए, एल एच एस को आप लेफ्ट हैंड साइड लिखिए, तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड स्टूडेंट यहां भी आप एस कर लीजिएगा, सॉरी L लिख दिया मैंने, left hand side right hand, हाँ तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड आपका दोनों क्या है, बराबर है, यानी कि दोनों के डायमेंशंस बराबर है। इसलिए जो ये formula S equal to one by two A T square आपको दिया हुआ था वो आपका हो जाएगा फॉर्मूला इज करेक्ट. ओके, अगर ये आपका लेफ्ट और राइट बराबर नहीं आता तो यहां मैं लिख देता इनकरेक्ट। ओके, तो इस तरह से हमने सूत्र की सत्यता की जांच या एक्यूरेसी चेक करना सीख लिया है। दोबारा बता रहा हूं, लेफ्ट और राइट अगर बराबर नहीं आते स्टूडेंट तो ये फॉर्मूला आपका डायमेंशनली इनकरेक्ट हो जाता, लेकिन यहां तो बराबर आ रहा है, L और L आ रहा है, सो ये फॉर्मूला करेक्ट है। चलिए एक एग्जांपल और देखते हैं। सो स्टूडेंट आपके सामने एक एग्जांपल मैंने और भी लिया है, v is equal to A T square. Hindi medium की थोड़ा स्टूडेंट लिख दिया है, इंग्लिश मीडियम वाले भी प्रयास कीजिएगा। सूत्र की सत्यता की जांच करो, यानी check the accuracy of formula where v आपको पता है वेलोसिटी यानी कि वेग, ए एक्सेलरेशन यानी कि त्वरण, टी फॉर टाइम। तो ये तीनों का इंट्रोडक्शन आपको यहाँ पे मिल गया है। तो चलिए कैसे क्वेश्चन चेक करते हैं कि राइट है कि रॉन्ग है। तो मैंने कहा था अभी आपको लेफ्ट हैंड इसका साइड ले लीजिए। सो जब आप सोल्यूशन करते हैं इसका लेफ्ट हैंड साइड आप लेंगे एल एच एस, तो मिलेगा आपको ओनली we, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में वी लिखा हुआ है। We four ये लिखा है वेलोसिटी। आपको पिछले दो वीडियोस में मैंने वेलोसिटी का डायमेंशन बताया था, मुझे याद है, आपको भी याद होना चाहिए। एल टी इनवर्स वन यानी एल टी माइनस वन, ठीक है, याद करेंगे तो जल्दी क्वेश्चन सोल्व होंगे। नाउ राइट हैंड साइड में अगर हम देखते हैं तो हमें मिलता है यहाँ पे ए टी स्क्वायर। ओके, तो ए क्या है आपका, यहाँ लिखा हुआ है एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन का डायमेंशन आपको याद होना चाहिए L T inverse two, and ये टी फॉर टाइम, तो टी चूंकि स्क्वायर लगा है आप यहाँ स्क्वायर लगा लेंगे। तो देखिए टी पर माइनस टू है और यहाँ पे टी पर प्लस टू है, कैंसिल हो जाएगा, आपके पास प्लेन L बचेगा यानी सिंगल L बचेगा। अब आप कंपेयर कीजिए, लेफ्ट हैंड साइड का डायमेंशन क्या आ रहा है एल टी इनवर्स वन, और राइट हैंड साइड का स्टूडेंट्स डायमेंशन क्या आ रहा है L, जो कि इक्वल नहीं है, बराबर नहीं है, बिल्कुल बराबर नहीं है। सो हम लिख सकते हैं कि left hand side is not equal to right hand side. Okay, इसलिए ये फॉर्मूला जो दिया जा रहा है ये वाला रॉन्ग है आपका। So v is equal to A T square is incorrect. Okay student, तो इन दो एग्जाम्पल्स आप समझ चुके हैं कि हम डायमेंशनल फॉर्मूले की हेल्प से फॉर्मूले की एक्यूरेसी चेक कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट, चलिए मैं कुछ क्वेश्चन देता हूं, इन क्वेश्चन को मुझे सॉल्व करके मुझे आप प्लीज मेरे व्हाट्सएप नंबर जो मैं आपको असिस्टेंस के लिए देता हूं उस पर दीजिए, और हो सकता है कि मैं आपको कुछ टाइम बताऊं जिस पर मैं कुछ लाइव क्लासेस भी चलाऊंगा, आप अपने कंफ्यूजन्स उस पर डिस्कस कर सकते हैं। सो स्टूडेंट, एक एग्जाम्पल थर्ड मैंने आपको प्रैक्टिस के लिए दिया हुआ, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई कई बार एग्जाम में आ चुका है। T is equal to two pi under root L by G, इसकी चेक करनी है एक्यूरेसी, इसकी सत्यता जांच करनी है आपको। T for time, L for length, G for gravitational acceleration यानी कि त्वरण, यानी कि L लंबाई है, G त्वरण है और T टाइम है। तो इसके हेल्प से आप चेक करके मुझे बताएंगे कि गलत है कि सही है। बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है ये। ओके, अब एक एग्जाम्पल मैं आपको और देता हूं। सो स्टूडेंट फोर्थ एग्जाम्पल है F is equal to M V by R. सूत्र की जांच करनी है, एक्यूरेसी चेक करनी है इसकी। F for force, M for mass, V for velocity यानी कि वेग, और R फॉर त्रिज्या यानी कि रेडियस। तो इसकी हेल्प से आप इसकी एक्यूरेसी चेक करेंगे। दो क्वेश्चन है स्टूडेंट। और हाँ, जाते जाते मैं आपको फिर एक बात बताना चाहता हूं, तो प्लीज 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 अगर आपको मेरे पहले दो वीडियोस के शुरू के 12-15 तक डायमेंशनल फार्मूला याद नहीं होंगे तो आप किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। लेट फॉर एग्जाम्पल, जैसे इस क्वेश्चन में जब लेफ्ट चेक करेंगे तो क्या आएगा, फोर्स। तो फोर्स का मुझे याद है M L T inverse two, आपको याद होना चाहिए।
M का मास तो इसका कैपिटल एम ही रहता है। We for velocity तो L T inverse one clear है? इस वाले क्वेश्चन में जी की ज़रूरत पड़ेगी। जी क्या एक्सेलरेशन तो L T inverse two okay तो जिस तरह से बहुत क्विकली सारे डायमेंशन आपको याद होने चाहिए स्टूडेंट। सो स्टूडेंट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे डायमेंशनल फॉर्मूले के यूज टू के बारे में। तो ये पूरा वीडियो में मैंने आपको ये बताया कि कितने यूजेस हो सकते हैं और पहला यूज मैंने आपको क्लियर किया हुआ है। ओके स्टूडेंट, हम लोग लाइव क्लास में मिलने की कोशिश करेंगे। मेरे वीडियोस को आप मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों तक स्प्रेड कीजिए ताकि उनकी हेल्प हो सके, क्योंकि मेरे वीडियोस बहुत ही हार्ट पिचिंग होते हैं। ओके थैंक्स स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।